ब्लैक पैंथर होगा OPEN WORLD game, 25 गेम जाएंगे PS Plus से, Deliverance 2 आ रहा है, Playstation showcase में होगा धमाका, Fallout 5 में क्यों देरी।
ये है इस वीक के मेजर हाईलाइट। चलिए अब डिटेल में बात करते हैं।
सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं ईए का गेम जिसका नाम है ब्लैक पैंथर। तो मैं आपको बता दूं ब्लैक पैंथर की तरफ से एक अपडेट आ रहा है कि हो सकता है कि ये गेम OPEN WORLD game होगा। ये र्यूमर आया है उसके न्यू जॉब लिस्टिंग से। ये गेम की तरफ से एक स्टूडियो जिसका नाम है क्लिफ हैंगर games, तो वो लोग मार्वल के साथ टाई अप करके ब्लैक पैंथर गेम पे काम कर रहे हैं। तो उन्होंने एक जॉब का रिक्वायरमेंट डाला है और उस पर वो लोग ढूंढ रहे हैं कि एक senior sandbox designer second level role के लिए। उसमें साफ लिखा हुआ instrumental in designing and population encounter system. मतलब कि अगर आपने स्पाइडरमैन गेम खेला तो आपको पता होगा कि कैसे वो लोग पॉपुलेशन को इनकाउंटर कर रहे थे और वो लोग कैसे गेम को डायनेमिकली इंप्रूव कर रहे हैं। तो उसे तो साफ पता चल रहा है कि वो लोग OPEN WORLD game बना रहे हैं। तो मैं आपको बता दूं ईए ने साफ डिक्लाइन किया, मतलब कि ईए ने बोला कि वो कोई भी कमेंट नहीं करना चाहते इस न्यूज पे। तो नेक्स्ट अपडेट है StellarBlade की तरफ से। जैसा आपको पता है कि ये गेम 26 अप्रैल को आ रहा है, तो उसका download size और ट्रॉफी रिवील हो चुका है। जो उसका download size है वो है अराउंड 30.448 जीबी और इसका प्रीलोड 19 अप्रैल मिडनाइट से अवेलेबल हो चुका है। अगर आपने परचेज किया है तो आप जाके प्रीलोड कर सकते हैं और ये गेम 26 अप्रैल मिडनाइट से लाइव हो जाएगा। इसके जो ट्रॉफी है वो अराउंड 43 ट्रॉफीज होंगे इंक्लूडिंग प्लेटिनम, जिसमें कि 3 गोल्ड ट्रॉफीज होगा, 12 सिल्वर और 27 ब्रॉन्ज। इस बार Playstation Plus और एक्स्ट्रा प्रीमियम की तरफ से 25 गेम जा रहे हैं मई मंथ में। ये तो लग रहा है कि बहुत ही बड़ा गेम जा रहा है, इसमें कि फाइनल फैंटेसी के बहुत सारे गेम जा रहे हैं और ये सारे गेम आपको मिड मई से चले जाएंगे, जिसके नाम इस प्रकार है the Messenger, Jotun, world of Final Fantasy, Final Fantasy के बहुत सारे गेम और अभी आप सारे गेम का नाम स्क्रीन पे देख सकते हैं। तो नेक्स्ट न्यूज है KINGDOM COME Deliverance 2 की तरफ से। इसका फाइनली ऑफिशियली ट्रेलर आ चुका है और उसका अनाउंसमेंट भी हो चुका है कि ये गेम आपको इसी साल मिलेगा। तो मैं आपको बता दूं इसका जो ये गेम है ये पहले गेम से डबल होगा और इसमें क्राई इंजन के साथ गेम को बनाया जा रहा है। ये गेम हेनरी के स्टोरी को कंटिन्यू कर रहा है और इसका स्टोरी 15वीं सेंचुरी से होगा और इसमें आपको बहुत सारे न्यू वेपन मिलेंगे जैसे कि क्रॉसबो, फायर आर्म और इसमें रिएक्टिव वर्ल्ड को भी इंट्रोड्यूस किया जा रहा है। मतलब कि आप जैसे गेम में पब्लिक के साथ एक्ट करेंगे वैसे ही पब्लिक आपको ट्रीट करेगा। वाह, ये कुछ अलग दिख रहा है। तो इसमें आपको कस्टमाइज भी कर सकते हैं अपीयरेंस को, स्किल भी मिलेंगे और बहुत कुछ मिलने वाले हैं। और ये गेम PS5, Xbox series और PC पे आ रहा है। तो नेक्स्ट न्यूज है Playstation showcase की तरफ से। जैसे कि र्यूमर है कि बहुत ही जल्द इसका showcase होने वाला है, तो उसके तरफ से न्यूज आ रहा है कि इस बार बहुत कुछ अनाउंसमेंट होगा, जैसे कि Ghost of Tsushima 2, new Astro Bot, new Bluepoint game, Gravity Rush 2 remaster, MediEvil 2 remake, new Bend game और डेथ स्ट्रैंडिंग का नया ट्रेलर आ सकता है। साथ में वोल्वरिन और स्पाइडरमैन 2 का डीएलसी के बारे में बहुत कुछ पता चल सकता है। तो मैं आपको बता दूं ये सारे न्यूज बस अटकले हैं, क्या कंफर्म होगा कि नहीं होगा ये तो showcase में ही पता चलेगा। तो नेक्स्ट न्यूज है लेरियन स्टूडियो की तरफ से। वो लोगों ने बोला कि वो लोग दो आईपी गेम पे काम कर रहा है। तो जिनको नहीं पता लेरियन स्टूडियो कौन है, तो मैं आपको बता दूं उनका लास्ट गेम अभी आया था बाल्डूर गेट 3, जिसने 2023 में बहुत सारे अवार्ड का झड़ी लगा दिया। तो लोगों ने साफ डिक्लाइन किया है कि वो लोग बाल्डूर गेट 4 पे काम नहीं कर रहे हैं। तो वो लोगों ने बोला कि वो एक अलग प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हैं जिसके बारे में बहुत ही जल्द पता आप लोग को चल जाएगा। लेकिन इसके अलावा लोगों ने ज़्यादा कुछ रिवील नहीं किया। तो नेक्स्ट न्यूज है Ghost of Tsushima director cut की तरफ से। जैसा हम सबको पता है कि ये गेम पीसी में 16 मई को आ रहा है, तो अब रिवील हो गया है कि उसका सिस्टम रिक्वायरमेंट क्या होगा और वो CrossPlay भी सपोर्ट कर रहा है। तो इसमें आपको आइकी आइलैंड का एक्सपेंशन होगा, साथ में आपको co-op online multiplayer legend mode भी मिलेंगे और इसमें CrossPlay सपोर्ट करेगा। मतलब कि अगर आप PS5 में खेल रहे हैं और आपका फ्रेंड PS4 या पीसी में खेल रहा है तो आप इजीली कनेक्ट कर सकते हैं और साथ में जो गेम के अंदर वॉइस चैट है उसके थ्रू आप कम्युनिकेट भी कर सकते हैं। और ये भी न्यूज है कि ये फर्स्ट Playstation गेम है जो कि पीसी में Playstation का ओवरले दिखेगा। मतलब कि जो पीसी में आप जब गेम खेलोगे तो वहां पे आपको पूरी तरह से Playstation का फील होगा, जैसे कि आप उसमें फ्रेंड लिस्ट, ट्रॉफी, सेटिंग और प्रोफाइल देख सकते हैं। और ये फीचर विंडोज पीसी में अवेलेबल होगा और जो ट्रॉफी है वो सेम है जो कि PS5 कंसोल में है, मतलब कि कोई पार्शियलिटी नहीं किया गया पीसी और PS5 में। और उसका जो सिस्टम रिक्वायरमेंट है अभी आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। तो नेक्स्ट अपडेट है Fallout 5 की तरफ। तो जैसा आप सबको पता है कि Fallout 4 को आए हुए काफी टाइम हो गए, इवन Fallout का अमेजन प्राइम पे सीरीज आ चुका है और वो भी अब सीजन 2 के लिए रिन्यू हो गया है। तो लोग बोल रहे हैं कि भाई आप लोग Fallout 5 में देरी क्यों कर रहे हो। तो फाइनली बथेस्डा के जो डायरेक्टर हैं उन्होंने रिवील किया है कि वो लोगों ने बहुत ज़्यादा टाइम ऑलरेडी स्टारफील्ड गेम पे स्पेंड कर चुके थे, जिसके कारण उन लोगों का सारा रिसोर्स और समय उसी में चला गया है। जो उसका टीम है वो भी एल्डर स्क्रॉल 6 पे काम कर रहा है, जिसे लास्ट ईयर टीच किया गया था और उसके बारे में कोई अपडेट नहीं आया तब से। अब तो श्योर लग रहा है कि जो Fallout 5 है वो 2030 से पहले आ ही नहीं सकता है, जब तक बथेस्डा वाले कुछ करिश्मा ना कर दे। तो हम मूव करते हैं अपने नेक्स्ट सेगमेंट जिसका नाम है खबरें फटाफट। न्यू डेड आइलैंड 2 एक्सपेंशन में गेनारी ज़ॉम्बी को ऐड किया जा रहा है। 2K बहुत ही जल्द अनाउंस कर सकता है माफिया 4 गेम को। 5 आवर एनर्जी वाले एक 230 mg का कैफीन लॉन्च करेंगे जिसका नाम है गेमर शॉट, मतलब कि वो आप खा लो और आराम से बिना थके हुए गेम को खेलते जाओ। न्यू वोल्फ अमंग अस 2 का इमेज आ रहा है, मतलब कि ऐसा लग रहा है कि ये लोग प्रोडक्शन पर काम स्टार्ट कर चुके हैं। अरेना ब्रेकआउट इन्फिनाइट पीसी में आ रहा है इसी साल। तो आज के लिए बस यहीं तक, फिर मिलते हैं अगले वीक। अलविदा, बाय।